जय हिमालय, जय भारत। संसार भर में हिमालयीलोग यूट्यूब चैनल देख रहे आप सभी का स्वागत है और मैं हूं भारत की राजधानी नई दिल्ली से डॉक्टर हरीश चंद्र लखेड़ा। जम्मू, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में एक सरनेम मिलता है मियां, और इस सरनेम को सुनते ही ऐसे लगता है जैसे कि यह कोई मुस्लिम समाज से हो, लेकिन ऐसा नहीं है। यह मियां सरनेम हिमालयी राजपूतों का, क्षत्रियों का एक सरनेम है। यह सरनेम इन्हें कैसे मिला और अब इनमें से कुछ लोग दूसरे सरनेम प्रयोग में लाने लगे हैं, आखिर ऐसा क्यों है, इस बारे में ही विस्तार से आपसे बात करूंगा। लेकिन जब तक मैं आगे बढ़ूं, आपसे अनुरोध है कि हिमालयीलोग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिए, जिन्होंने अब तक ऐसा नहीं किया है या जो चैनल पर नए हैं। मेरा एक और चैनल है जो कि समसामयिक मुद्दों पर, खबरों पर है, वो है सत्यमेव जयते चैनल यानी एस टी वी। उसको भी देखिएगा, सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। यह आप सबसे विनम्र अनुरोध है। तो बात करते हैं हिमालय की मियां राजपूतों की क्षत्रियों की। राणा राजवंशों के वंशजों को मियां की सम्मानजनक उपाधि से संबोधित किया जाता है। जब अन्य लोग इन्हें मिलते हैं तो जय देवता का विशेष संबोधन करते रहे हैं, जो अन्य किसी जाति के लिए नहीं किया जाता है। मियां राजपूतों को कभी सर्वश्रेष्ठ सैनिक माना जाता था। यह भी कहा जाता है कि एक मियां किसी के अधीन रहने के बजाय गरीबी में अपना जीवन यापन करना पसंद करता है। इन राजपूतों का यह मियां टाइटल कैसे मिला, इस बारे में बहुत ज़्यादा उल्लेख नहीं मिलता है। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि मुगल सम्राट अकबर ने इन राजपूतों को सैन्य सेवाओं के बदले मियां की उपाधि दी थी। जबकि डॉक्टर अशोक जेरत अपनी पुस्तक डुग्गर का सांस्कृतिक इतिहास में लिखते हैं कि मियां नाम की यह उपाधि राजपूतों के शाही परिवारों को दी गई थी। Jahangir ने सर्वप्रथम मियां की उपाधि बाईस राजपूत शाहजादों को दी थी, जो पंजाब की पर्वतीय रियासतों से संबंधित थे और जिन्हें मुगल दरबार में बंदी बनाकर रखा गया था। बाद में यह उपाधि उन सभी के वंशजों के साथ जुड़ गई जो इनके पारिवारिक सदस्य थे। ये मियां अपने को दूसरे से ऊंचा राजपूत समझते थे और अपने सम्मान को बरकरार रखने के लिए वे अपनी ज़मीन पर हल नहीं चलाते थे और नहीं अपनी बेटियों की शादी अपने रुतबे से कम वाले राजपूतों के यहाँ करते थे, नहीं अपनी ही शादी अपने से बहुत निम्न परिवारों में करते थे। इनकी महिलाएं पर्दा करती थी, लेकिन आजकल मियां की जगह वे अपने आप को ठाकुर कहलाना पसंद करते हैं। अतः आजकल मियां की उपाधि का प्रचलन लगभग कम हो गया है या खत्म हो चुका है। जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि मियां राजपूतों को श्रेष्ठ सैनिक माना जाता था, इसलिए विभिन्न क्षेत्रों के राजा इनकी सेवाएं लेते थे। उत्तराखंड के दोनों मंडल जो गढ़वाल और कुमाऊं हैं, उनमें जब राजवंश थे तो दोनों क्षेत्रों के राजा यानी गढ़वाल के परमार और कुमाऊं के चंद नरेश हिमाचल के आयुध जीवियों को यानी सैनिकों को अपनी सेवा में लेते थे। उत्तराखंड के गढ़वाल क्षेत्र में मियां सरनेम आज भी मिल जाते हैं। हालांकि अब वे नेगी जैसे सरनेम लिखने लगे हैं, जैसे कि जम्वाल नेगी मियाई थे और ये जम्मू से आए थे। कई जगह जो मियां राजपूत थे वे खूंटी नेगी या सिपाही नेगी भी लिखते हैं। खूंटी नेगी नगरकोट कांगड़ा से आए थे, जबकि सिपाही नेगी मियाँ जो थे वे कांगड़ा से आए थे। खूंटी नेगी खूंटी गांव में बसने से खूंटी नेगी कहलाए थे, जो कि मियाँ थे। और इसी तरह सिपाही नेगी सिपाहियों में भर्ती होने थे, यानी राजा की सेना में भर्ती होने से सिपाही नेगी कहलाए थे। इसी तरह जम्बवाल नेगी जम्मू से आए थे और जम्मू की वजह से थे जम्बवाल कहलाए। वे आमतौर पर व्यापार और खेती का काम नहीं करते थे, लेकिन वे भूमि के मालिक अवश्य हैं। वे अपनी पसंद से घुड़सवार सेना या सेना में शामिल होना पसंद करते थे और आज भी वे सेना में जाना पसंद करते हैं। कहा जाता है कि ख़ास तौर पर जो मियाँ सरनेम लिखते हैं वे जामवाल राजपूत थे और ये शासक वर्ग में शामिल थे। जामवाल जम्मू में भी होते हैं और हिमाचल प्रदेश में भी। हालांकि समय बदलने के साथ अब इनमें से बहुत से लोग अब ठाकुर सरनेम लगाने लग गए हैं। तो यह थी हिमाचल प्रदेश के मियाँ सरनेम की गाथा। वीडियो कैसे लगी कमेंट में अवश्य लिखें और यदि आपको वीडियो पसंद आती है तो इसको शेयर भी कीजिए और लाइक भी कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलना। आऊँगा जल्दी ही हिमाचल को एक और गाथा लेकर। तब तक जय हिमालय, जय भारत।
हिमालय पे पेड़ हो तो गीत गाएंगी नदियाँ, गीत गाएंगी नदियाँ। पेड़ों पे चिड़िया है तो गीत गाएंगी नदियाँ, पेड़ों पे चिड़िया है तो गीत गाएंगी नदियाँ। माँ की लोरी जैसे होते हैं नदियों के गीत।